डिंडौरी कलेक्टर विकास मिश्रा ने बाईपास रोड के किनारे संचालित विशेष पिछड़ी जनजाति छात्रावास में रात गुजारी। उन्होंने छात्रों की समस्याएँ सुनी, उनके साथ बैठकर भोजन किया। तमाम अव्यवस्थाएँ देखकर कलेक्टर ने छात्रावास अधीक्षक को आरोप पत्र जारी करने और सभी अधिकारियों की जवाबदेही तय करने की बात कही है। डिंडौरी कलेक्टर विकास मिश्रा लीक से हटकर काम कर रहे हैं। छात्रावासों का हाल जानने के लिए कलेक्टर मिश्रा रात में छात्रावास पहुँचे तो पहले किराए पर संचालित छात्रावास का निरीक्षण किया। जब उन्होंने प्रॉपर टॉयलेट का ना होना, छात्रावासी बच्चों को दिए जाने वाले भोजन में कमी, पढ़ाई लिखाई के लिए पर्याप्त व्यवस्था का ना होना पाया, कलेक्टर ने कहा कि छात्रावासी बच्चों को शासन की ओर से मिलने वाली राशि से बहुत कुछ कराया जा सकता है। जिस भवन में छात्रावास संचालित है वह ठीक नहीं है, नया भवन देखकर शिफ्ट करवाया जाएगा। छात्रावास अधीक्षक फूल सिंह धुर्वे को आरोप पत्र जारी करेंगे, साथ ही अधिकारियों की भी जवाबदेही तय की जाएगी।
मेरा तो बस ये मानना है कि शायद मुझे और थोड़ा पहले जल्दी आना चाहिए था। लेकिन मुझे ऐसा लग रहा है कि ये व्यवस्थाएँ जो होनी चाहिए वो उसमें काफ़ी कमियाँ हैं। और ये जो भवन जिस किराए के भवन में रह रहे हैं उसको भी और सुधारने की आवश्यकता है। बच्चों के पास जो बैठने की और लेटने की जो सामग्री है उसमें भी कुछ कमियाँ हैं। आज मैंने खाना भी यहीं खाया, मुझे लगता है कि बच्चों को प्रॉपर फूड में भी कुछ होमवर्क और बढ़ सकता है। और मैं इसमें प्रॉपर आरोप पत्र जारी करूँगा यहाँ के जो अधीक्षक हैं उनको भी। और साथ में मैं अपनी कल टीम भेज रहा हूँ जिसको पूरा इंस्पेक्ट करेगा, क्योंकि जो बच्चों के सेविंग के पैसे हैं, मुझे लगता है उस पैसे से बहुत सारी चीज़ें और हो सकती हैं जो हम करा तो देंगे अभी, लेकिन अभी तक ये नहीं हुई, ये गंभीर अनियमितता का श्रेणी में आता है। तो इसमें तो हर एक की दायित्व।
कलेक्टर विकास मिश्रा छात्रवासी बच्चों के बीच बैठकर पहले तो उनकी किताबों से पढ़ते नजर आए, बच्चों से हॉस्टल में आकर कोचिंग पढ़ाने वाले शिक्षकों की जानकारी ली, बच्चों से विषय से संबंधित सवाल जवाब किए। इसके बाद सारे बच्चों को बैठाकर सामान्य ज्ञान के प्रश्न पूछते नजर आए। इस दौरान कलेक्टर ने बच्चों को आश्वस्त किया कि अब आप लोगों के रहने, भोजन और पढ़ाई लिखाई की अच्छी व्यवस्थाएं कराई जाएँगी। उन्होंने कहा, सुबह उठकर सभी बच्चे दौड़ने जाएं, अपनी दिनचर्या भी ठीक करें, व्यवस्थाएं हम ठीक कर देंगे। छात्रावासी बच्चों में अब व्यवस्थाएं ठीक होने की उम्मीद जगी है। वो खबरें जो आपके काम की हैं।
वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है।
हर आम और खास से जुड़े मसले।
हर मसले का सटीक विश्लेषण।
हम करते हैं सत्य का अन्वेषण। dakhal news।
आपके हक में।
आप देख रहे हैं dakhal news.